हेलो फ्रेंज, वेल्कम टु इंग्ली शोट एंड टोडेस्टॉपिक इस दा शनुक पार्ट सेकिड्ड शनुक का एक पार्ट हमारा हो जुगा, ये उसी का सेकिंड पार्ट है, ठीक है? जिसमें शणूक part 1 में हमने चार रूल्स किये हैं शणूक के आज हम रूल नमबर 5 करेंगे तुर जो शणूक part 1 था उसमें मैंने आपको बताया कि शनूक के लिए हम लार्ज गूर्स करेंगे ठीक है बट रूल नमबर 5 में क्या है कि इसमें आप जब शन फॉलोव सर्कल एस एन एस सर्कल एस हो या सर्कल एन एस सर्कल एनस कौन सा होता है एन हुग के साथ ऐसा जाए तो सर्कल एनस ठीक है किसी भी स्ट्रोग पर जब जब दोनों फॉलोव आएंगे शनुक के साथ बाई एस स्मॉल हुक तो हम कैसे रिपरेजेंट करेंगे उसे बाई एस स्मॉल हुक रिटन एन ऑपोजिट साइड टू दे सर्कल एन विद शेम मोशन circle जिस तरफ हमारा s circle होगा या जिस तरफ हमारा n s वाला circle होगा उसके opposite side शनुक यूज करेंगे small hook ठीक है for example decision d circle s और ये इसी motion में हमने n hook लगा दिया small hook ठीक है ये हो गया हमारा decision ये circle s के opposite shun hook small hook ये है हमारा shun hook और इससे पहले आ रही है s वाली sound ठीक है तो ये आगया circle s और ये शनुक but s के बाद जो e ये वोवल final वोवल, last वोवल है third place उससे हम कहाँ पुट करेंगे तो वो हमारा shun hook के before यहाँ दी पुट होगा, ठीक है, third place ओके, ये हो गया decision decision ठीक है, इससे example है position, तो ये कैसे होगा piece stroke, z और ये shun hook, opposite side ये हमारा z वाला circle ठीक है, और वोवल place third है, third place हम यहाँ पुट करेंगे ओके, तो ये हो गया, position ठीक है, position रूल नंबर फाइव में हमारा second point जो है वो है, third place वोवल between the circle and the shun hook circle, चाहिए वो s circle हो, चाहिए ns circle हो, उनके बीच में अगर third place वोवल आए, उसके और shun hook की बीच में circle और shun hook की बीच में third place वोवल आने पे, जो वोवल है, वो कहाँ पुट करना है, वैसे मैं यहाँ आपको बता चुकी फिर भी, इसका इक अलग से point है हमारा इसके कुछ example करते हैं, position, यहाँ भी मैंने position ही लिखा है, p stroke, s circle और यह शun hook, position, और वोवल प्लेस यहाँ लगीगा, हमारा third place, ठीक है, शun hook की before अगर डोट लगता है, तो वो हमारा third place से वोवल है, ठीक है, ऐसे ही, जी सांदे है, physician, so it should be, physician, okay, यह हो गया है हमारा physician, कट लाइन है, physician, यह हमारा position, positions, it means हम शun hook के यह चो small hook है, इसके साथ हम circle भी attach कर सकते हैं, अगर final circle हो तो, जैसे यहाँ position हमारी, यह बना small hook, ठीक है, इसके साथ ही last में आ गया s circle, तो हम उसे कैसे attach करेंगे, यह हमारा position, और इस ही में हमें एक circle attach कर देंगे, यह हमारा हो जाएगा position, ठीक है, position, बड़ा बना के दिखा दिती मैं आपको, positions, ऐसे circle attach हो जाएगा, और डोड लगेगा, I वाला, S के बाद वाला, यहाँ, और यह हमारा हो जाए position, ठीक है, ऐसे हम small circle भी शनुग के साथ attach कर सकते हैं, small hook के साथ, ठीक है, next example is, transition, आप देख सकते हैं यह, N के साथ ऐसे, means hook के साथ circle attach होगा, अफिश शनुग लगेगा, शनुग, small hook, so outline should be, TR, tran, N, circle, S, अफिश यह, शनुग, ठीक है, small hook, यह हमारा small hook है, ओके, third place हमारा यहाँ लगेगा, और यह जो है, वो हमारा N, S, रेड होगा, N, hook, और S, circle attach करके, starting में हमारा T के साथ R होगे, transition, ठीक है, यह हमारा first place, A वाला, ठीक है, अब, जैसे मैंने बताया कि हम circle attach कर सकते हैं, position के साथ, positions में हमने circle attach किया, वैसे ही transition में, transitions में, circle attach कर सकते हैं, opposite side, N, S, और यह हमारा, शनूक, और इसी में हम circle attach कर देंगे, यह हो जाएगा, हमारा transition, ठीक है, ओके, यह होगे हमारा transitions, यह होगे हमारा transition, ठीक है, यह होगे, transitions, transitions, S circle attach कर सकते हैं, जो मैं लार्ज हैं बता भी रखा क्या थे attach करते हैं, circle या NS के opposite side हम शनूक लगाएंगे, और उसी शनूक में हम small circle attach करते हैं, ठीक है, चलते नेक्स डूल पर, rule no.5 में ही हमारा last point है, when a second place over is to be read between, यह मैंने BW between लिखा है, between, ठीक है, confused नहीं होना, यह between लिखा है, when a second place over is to be read between the circle and शनूक, it needs not to indicate, means, जब हमने बढ़ा कि it's the third place over आये, circle और शनूक के बीच में, तो हम उसे put करेंगे शनूक से पहले dot, ठीक है, बट अगर second place आये, तो क्या करना है, तो हम करेंगे, example से मैं बताती हूँ आपको, यह हमारा position, इसको करेंगे हम, P stroke, S, Z circle और यह शनूक, और यह हमारा second place vowel है, pen वाला, इसे हम put नहीं करेंगे, अगर यहाँ पे कोई vowel sign put नहीं है, तो वो हमारा second place ही read होगा, ठीक है, क्योंकि third place के लिए हम vowel sign put करते हैं, और second place के लिए हम vowel sign put नहीं करते हैं, ठीक है, for next example is sensation, its outline should be sun circle S, और यह शनूक, ठीक है, यह हो गया हमारा sensation, अब second place vowel है, यह वाली sound है, तो हम vowel sign put नहीं करेंगे, ठीक है, sensation, next example is, dispensation, it should be, cut the line, dispensation, ठीक है, यह होके हमारा dispensation, dispensation, second place से ए वाली sound है, यह वाली sound है, pen वाली sound है, second place आने पे, circle और शनूक के बेच, अगर second place sound आती है, तो हम वहाँ पे vowel sign put नहीं करेंगे, अगर जहां कहीं भी आपको दिख जाए कि शनूक है, यह small वाला हूक है, और यहां vowel sign put नहीं है, it means, यहां second place oval sound है, ठीक है, अब रह गई बात first place की, so first place में मैं आपको बता दो कि first place के लिए हम, शनूक को और circle N, S, या S में first place के लिए sound नहीं आती, ठीक है, first place oval do not occurs between the circle and शनूक, ठीक है, so, यह हो गया 5, rule number 5 हमारा यहां complete, 6th number rule is, शनूक मीडियल, जैसे हमने R hook, L hook, N hook, F hook, V hook, middle में पढ़ा, वैसे ही शनूक भी हमारा middle में आना ही था, तो अब हम शनूक का पढ़ेंगे कि middle में कैसे use होगा, for example, additional outline should be, D, शनूक और यह L, यह होगा हमारा additional, ठीक है, यह L हमारा downward, next is action able, action able, so outline should be action hook, B, L, यह होगा हमारा action able, able, यह शनूक है हमारा middle में, so, शनूक की sound, middle में आने पर हम शनूक, large hook, use करेंगे, not small, large hook, यहां सिरफ शनूक की sound है, ना इसते पहले S है, ना NS, ठीक है, next example is, devotional, so outline should be, devotional, D, then V, D, शनूक, और फिर L, यह होगा हमारा devotional, ठीक है, यह हमारा शनूक है, middle में, और यह हमारा upward है, च्योंकि इसमें हम L downward नहीं कर सकती, यहां हमारा L upward यूज होगा, ठीक है, next example is, यह हमारा डश होगल है, next example, transitional, outline should be, NS, L, transitional, Z, S, A, transitional, ठीक है, यह L, T, L, NS है, तो N होग की तरफ से ही, हम S circle बनाके, opposite side शनूक लगाएंगे, यह हमारा small होग, small shun hook, ठीक है, यह हमारा sixth point होगया, कि शनूक को हम middle में यूज कर सकते हैं, last point है हमारा rule number seven, if it trifons, proceeds shun hook not use, जब trifons, trifons मैंने बताया था, dipthong में आपको, जब दो vocal sound आए, इकठी, तो वो हमारी dipthong होती है, बट तीन vocal sound एक साथ आए, तो हमारी trifons होती है, तो trifons तीन vocal sound आने पे हम शनूक का यूज नहीं करेंगे, ठीक है, अब शनूक का यूज नहीं करेंगे, तो क्या लगेगा, शनूक का हमारा वहाँ स्ट्रोक यूज होका, ठीक है, फूर एक्जाम्पल, situation, circle as, टी और यह शन, यह हो गया हमारा, situation, यू और, योडिपthong और स्टिक लगा देंगे, ट्राइफ्वांस के लिए, तो यह हो गया हमारा, situation, ठीक है, कट डालाएं, ऐसे ही, intuition, आउटलाइन शूट भी, intuition, यह हमारा, शनूक है, सोरी, sunstroke है, हुक यूज नहीं करना, जब तीन वोबल की sound इकठी आए, तो यह लगएगी हमारी डिप्थों यह, यह हो गया, intuition, ठीक है, intuition, थर्ट फर, ट्राइफ्वांस है, तो हम शनूक का stroke यूज करेंगे, बट, इसमें भी कुछ exceptions है, exception क्या है, exception है कि, lengthy outline के लिए, हम शनूक यूज करेंगे, शनूक large hook यूज करेंगे, क्योंकि, अगर वहाँ हम stroke यूज करेंगे, तो outline हमारी और ज़्यादे length हो जाएगी, यह जैसे words है, यह हमारे बड़े words है, ज्यादा इसकी outline जो है, वो ज्यादा lengthy मनेंगी, तो उस length या outline को avoid करने के लिए, हमें वहाँ large hook यूज करना पड़ेगा, ठीक है, एक्षियन ट्यूएशन आउट्लाइन शुट भी के एस एन ट्यूएशन, जो यह होगी, एक्षियन ट्यूएशन, यू डिप्थ होंगा रही है, साथ में टिक, ट्राइफोन से हैं, बड़ आउट्लाइन को short करने के लिए हमने, यहाँ hook यूज किया, लेंथी आउट्लाइन है, लेंथी आउट्लाइन में आप शन्हूग यूज करेंगे, चाहे वहाँ पर ट्राइफोन आए या ना आए, ठीक है, यहाँ ट्राइफोन से हैं, बड़ यहाँ हम hook यूज करेंगे ना कि stroke, यह हमारी short outline थी, short outline में हम ट्राइफोन के लिए शन्हूग का stroke यूज करेंगे, नेक्स्ट एक्जामपल इस, परपेट्वेशन, आउट्लाइन शुट पी, पी, आर, पी, ट्यू, एंद एन, शन्हूग, और टी के बाद मैंने आपको बताई रख़ा है, किसके टी stroke आने के बाद अगर शन्हूग आता है, तो वह राइट साइड यूज होगा, ठीक है, यह हमारी टिक्था, यह है, परपेट्वेशन, ठीक है, तो लैंथी आउट्लाइन के लिए, आप शन्हूग यूज करेंगे, ना कि stroke, ठीक है, यह जो आउट्लाइन है, यह ह यूजड, ओके, तो फ्रेंट्स, यहां हमारा शन्हूग का पार्ट वन और सेकिंड दोनों कम्प्लीट होते हैं, इसे नेक्स्ट हम इसे रिलेटेट ग्रेमलोक्स करेंगे, ठीक है, और मैं जाहूँगे आप ग्रेमलोक्स को भी उतना ही इंपोर्टेंस देए, जितना आप को वीडियो नोलिजबल लगी, तो फ्रेंट्स से लाइक कीजिए, शियर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू, सी यू इन दे नेक्स वीडियो, बाई, टेक केर